नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं Dr. Neetu Singh, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स करिए, कैसी लगती है वीडियो ये भी बताइए। वीडियो को हमेशा एंड तक देखिए। पिछले वीडियो में हमारी बात हुई थी कि जब हमारे विचार बदलते हैं तो कैसे हमारी दुनिया बदल जाती है, क्योंकि आपका एक विचार आपकी पूरी दुनिया को बदल सकता है, आपकी ज़िंदगी में भूचाल ला सकता है, आपका समाज बदल सकता है, आपकी दुनिया बिल्कुल ही पलट सकती है, बदल सकती है, अगर आपका एक विचार बदलता है तो। आज की टॉपिक हमारी यही है कि अगर एक विचार हम बदलते हैं तो कैसे हमारी ज़िंदगी में भूचाल आता है, कैसे हमारी ज़िंदगी में तब्दीली आती है, कैसे हमारी ज़िंदगी एक नई मोड़ लेती है, एक नई दिशा लेती है, और किस तरीके से हम अपने ज़िंदगी में जो टूटी बिखरी ज़िंदगी रहती है, जब हम हार मान जाते हैं, जब हम ये सोचते हैं कि ज़िंदगी में अब आगे कोई रास्ता ही नहीं दिखता है, बस एक अपने अंदर एक विचार लाना, एक थॉट्स क्रिएट करना और उसके बाद आपके ज़िंदगी में एक ड्रास्टिक चेंज आना, एक भूचाल आना और एकदम से सब कुछ बदल जाना कैसे होता है। जैसा कि हमेशा हम लोगों के बीच में बात होती है फ्रेंड्स कि सब कुछ हमारे दिमाग का और हमारे विचार का खेल है। जो भी हमारे दिमाग में, चाहे वो निगेटिव बातें हो, चाहे वो पॉजिटिव बातें हो, या कोई भी एनीथिंग इधर उधर खिचड़ी पकने वाली बातें, कैसी भी बातें हो, तो ये सब कुछ तो विचारों का ही खेल है, विचारों का ही तालमेल है। क्योंकि हमारे दिमाग में जो बातें आते हैं, जो विचार उठती हैं, जो विचार की की एक हम कल्पना करते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम सोचने लग जाते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम करने लग जाते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम हो जाते हैं। तो ये सब कुछ जो है वो एक विचार है। अब वो विचार किस वे में आती है, किस तरीके से आती है, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी होगा। ज़िंदगी में राह और मार्गदर्शक बहुत से लोग होते हैं, लेकिन कुछ होते हैं कि कुछ तजुर्बे से करते हैं, कुछ तजुर्बेकार होते हैं, कई लोग आपको समझाते हैं और कई लोग आपको समझते हुए भी कि आप कहीं ना कहीं डगमगा रहे हो तो आपको वो दिशा नहीं दिखाते हैं। पर जहाँ तक हम लोगों की आपस में बात होती है, मैं हमेशा आप लोगों से यही कहती हूँ कि एक तजुर्बे वाली बातें होती है, एक अनुभव वाली बातें होती है, और वो बातें जो बहुत ईजीली आप लोग अ, अ, उस बातों को फॉलो कर सकते हो। एक एक नॉर्मल लाइफ में, नॉर्मल ज़िंदगी में जो बातें होती है वही हमारे आपके आपस में बातें होती है। तो बस एक विचार है, उस विचार को आप कैसे चेंज करोगे। बहुत से ऐसे आप लोगों ने कहानियाँ सुनी होगी, बहुत से ऐसे आप लोगों ने बुक्स में पढ़े होंगे किस तरीके से हम अपने विचार बदलते हैं और किस तरीके से हमारी ज़िंदगी पलट जाती है। अब ये हम सिर्फ पढ़ते हैं, सुनते हैं, सुनते वक्त तक हमें अच्छा लगता है, बट जब हमें हमारी ज़िंदगी में कुछ ऐसे सिचुएशंस आते हैं, कुछ ऐसे सिनेरियो आते हैं जब हमें अपने विचार को बदलने हैं या अपने अंदर कुछ ऐसे विचार क्रिएट करने हैं जो हमारी लाइफ को बदल दे, हमारी लाइफ को पलट दे, नई दिशा दिखा दे, तो ये नहीं करते, हम हार जाते हैं। एक कहानी मुझे याद आती है, हमने पढ़ी है, आई थिंक हिंदी के बुक में भी थी और आप सबने सुनी होगी, उंगली माल डाकू की कहानी। तो उंगली बहुत मतलब ये बहुत ही एक कहते हैं ना, एक जैसे कि आ, हिंदी की कहानियाँ हमारी मैम सुनाती थी और कहते थे ये तो बहुत शिक्षाप्रद है, और बाद में पूछते थे इससे आपको क्या शिक्षा मिली, ऐसा कुछ होता था ना। तो ये बहुत ही समझने वाली बात है फ्रेंड्स, इसको ध्यान से सुनना आप लोग। उंगली माल डाकू की कहानी, वो उसके मतलब एक बिम्बिसार राजा थे, तो उससे उसका कुछ मतलब कि अनबन था और ये उंगली माल उस डाकू उसका नाम बाद में पड़ा। तो उंगली माल डाकू ने एक प्रण लिया था कि मैं एक हज़ार लोगों को मतलब मारूँगा और उसकी उसकी उंगली काट के मतलब अपने गले में पहनूँगा। तो ये उसने एक प्रण लिया हुआ था। अब उसका राजा के साथ क्या बैर था वो उतना याद नहीं है मुझे। तो उसने ऐसा प्रण लिया हुआ था। तो वो क्या किया कि मतलब जो भी उसे दिखता था, जो भी उस रास्ते, वो एक जंगल में चला गया, उस जंगल में वो रहता था और जो भी उस रास्ते से आते थे तो उसको मार के और फिर उसकी उंगली का वो, उसकी एक उंगली काटता, उसका वो माला पहनता। तो ऐसे करते करते उसने क्या किया था कि नौ सौ निन्यानवे उसने लोगों को मार दिया था। कभी कभी उसकी माँ भी उससे जंगल में मिलने के लिए जाती थी, बट वो इतना डरावना हो चुका था, इतना वो मतलब खूंखार हो गया था कि उसकी माँ भी उसके पास में नहीं जाती थी। सोचती थी कि अगर मैं जाऊंगी और तो मुझे भी मार देगा तो फिर मैं क्या करूँगी। तो वो उंगली माल जो मतलब पहले कुछ और था और बाद में वो उंगली माल बना। तो जब उसने प्रण लिया हुआ था तो उधर कोई जाना आना नहीं, बहुत ही मतलब कहते हैं ना एक डर, मतलब एक तो वो ऐसे तौर पे जाना जाता है उंगली माल पापी, मतलब इस तरीके से, क्योंकि वो एक तरह से पापी कर रहा था, लोगों को मार रहा था, मार के उसकी उंगली काट के वो माला पहन रहा था। तो एक दिन की बात है कि महात्मा बुद्ध उधर से गुजर रहे थे, तो उनके साथ उनका एक शिष्य था। तो उन्होंने मतलब वो उसी रास्ते से जा रहे थे जिस रास्ते से पे उंगली माल था, क्योंकि उंगली माल जहाँ पे था वहाँ पे राजा ने किया था कि ये इस रास्ते से किसी को नहीं आना है, क्योंकि ये यहाँ पे एक खूंखार डाकू रहता है और अगर आप इस दिशा से आओगे तो आपका आपको मार देगा वो। तो इसलिए वो बैन कर दिया गया था, उस रास्ते से कोई नहीं आ रहा था। तो वही उनका शिष्य ने बोला, मतलब महात्मा बुद्ध के शिष्य ने बोला कि इधर आप, इधर से आप आप नहीं जाओगे क्योंकि यहाँ एक उंगली माल डाकू नाम का मतलब शख्स रहता है जो कि अभी तक नौ सौ निन्यानवे लोगों को मार चुका है, अगर आप जाओगे तो फिर आपको भी मार देगा।
बुद्ध ने मुस्कुराते हुए कहा कि अगर मुझे नहीं पता होता तो मैं इस रास्ते से नहीं जाता, लेकिन जब तुमने मुझे बता दिया है तो अब मैं उसी रास्ते से जाऊँगा जिस रास्ते पे वो उंगली माल डाकू है। अब बोले मतलब और वो उन्होंने अंदर अंदर बोला कि उसको मेरी अभी ज़रूरत है। वो चले उस रास्ते। तो जैसे ही वो उस रास्ते गए तो उंगली माल ने आते हुए देखा। अब वो खुशी से आ, मतलब झूम उठा कि नौ सौ निन्यानवे की तो मैंने प्रतिज्ञा ली थी और अब एक और आने वाला है तो मेरे हज़ार वाले जो प्रण है वो मतलब आ, सही हो जाएँगे। अब हज़ार लोगों को मैं मार दूँगा। तो खुशी में वो था। तो बुद्ध महात्मा बुद्ध थोड़ी देर पे रुक गए। तो जब बुद्ध सामने जैसे जैसे आ रहे थे तो उंगली माल मतलब एक तो वो खुश भी था, लेकिन अचानक से वो महात्मा बुद्ध का तेज देख के, उनकी मस्ती देख के, उनका विश्वास देख के वो कहीं ना कहीं डर गया। उस तेज को देख के वो कह रहा है कि आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। तो मतलब इस तरीके से वो बोल रहे हैं, मतलब ये ये बोल रहा है अंगुलीमाल, लेकिन महात्मा बुद्ध मतलब वहीं पे रुक गए और रुक के वो मतलब दूसरी दिशा में वो चलने लगे। तो उंगलीमाल बोलता है कि रुक जाओ नहीं तो मार दूँगा, रुक जाओ नहीं तो मार दूँगा। महात्मा बुद्ध पलटे और बोले कि मैं तो पचास साल पहले रुक गया, तुम कब रुकोगे? तो जब वो इस तरीके की बात बोला, क्योंकि एक तो महात्मा बुद्ध के जो उनकी एक लालिमा, एक तेज जो निकल रही थी, वो कहीं ना कहीं उंगली माल को मतलब सोचने पे मजबूर कर रही थी। वो कहीं ना कहीं रुक रहा था, उसे वो तेज मतलब इतना ज़्यादा वो मोहित हो रहा था उस बात पे, क्योंकि क्या है कि जो साधु साधु जो होते हैं उनकी साधु महात्मा की एक अलग ही बात होती है। वो नहीं आज के टाइम में जो साधु महात्मा होते वैसे नहीं, लेकिन एक जो होते थे जो जो अब अब महात्मा बुद्ध की ही बातें जहाँ पे आती है तो उनकी बात ही क्या है। तो उस तरीके से वो देख के वो रुक रहा था, ना वो आगे बढ़ रहा था और ना वो अपना प्रण प्रण पूरा कर पा रहा था। तो इस तरीके से उसने बोला कि रुक जाओ, तो भगवान बुद्ध ने बोला कि मैं तो पचास साल पहले रुक गया, तुम कब रुकोगे? ये बातें उसके अंदर कहीं ना कहीं घर कर गई। इस तरीके से इन्होंने बोला ठीक है, फिर भी वो रुका हुआ था। महात्मा बुद्ध ने बोला ठीक है, मैं रुक तो जाऊंगा और तुम मुझे मार भी देना, लेकिन एक शर्त पे, ये जो तुम्हारे पीछे पेड़ लगी हुई है उसकी टहनियों को तुम काट दो। तो वो बोला इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो वो पीछे मुड़ा और टहनी को काट दिया। भगवान बुद्ध अंदर अंदर मुस्कुराए, बोले कि बहुत बुरा नहीं है ये, बात तो मान रहा है, क्योंकि अगर ऐसा ढीठ होता और मन का ये इतना ज़्यादा पापी होता तो ये ये काम नहीं करता, बोलता कि मैं तुम्हारा आ, मतलब कहना क्यों मानूं। तो उसने टहनी काटी।
भगवान बुद्ध मुस्कुराए मुस्कुराए। फिर उन्होंने बोला कि इस, जिस टहनी को तुमने काटा है उसको अब तुम वापस जोड़ दो। तब उंगलीमाल ने बोला कि आप क्या मतलब महात्मा, आप क्या मतलब पागल हो गए हो? ये कैसे हो सकता है? जो चीज़ टूट गई वो जुड़ कैसे सकती है? तब महात्मा बुद्ध ने बोला, इसी प्रकार जिस तरीके से तुम किसी को मार रहे हो, तुम जिसको, जिसकी उंगलियाँ काट रहे हो, जब ये चीज़ें टूट के जुड़ नहीं सकती है तो तुम किसी को मार के तुम्हें क्या मिल रहा है? तुम कौन सा प्रण पूरा कर रहे हो? कोई चीज़ अगर तुम तोड़ के जोड़ नहीं सकते हो तो तुम्हें किसी को मारने का अधिकार किसने दिया है? अब ये बुद्ध का जिस तरीके से संवाद होगा, जिस तरीके से उन्होंने बोला होगा, वो कहीं ना कहीं उंगली माल को जाके इतनी चुभी, जिस तरीके से उन्होंने बोला, और वो बातें उसको इतना ज़्यादा अंदर तक मतलब गहराइयों तक उनकी बातें गई कि उसको रोना निकल आया। उन्होंने बोला कि जिस चीज़ को तुमने मारा है उस उसको तुम वापस नहीं ला सकते हो, उसके घर परिवार को तुम वो खुशियाँ नहीं दे सकते हो, उन चीज़ों को, जिन चीज़ों को तुमने छीन लिया उसको वापस नहीं कर सकते हो, तो तुम्हें अधिकार किसने दिया मारने का? अब इन बातों को लेके जब उंगली माल है, अगर उंगली माल एक ढीठ इंसान होता, अगर उसकी, उसका दिमाग एक अच्छे विचार को सोचने के लिए कैपेबल नहीं होता तो वो शायद नहीं सुनता। लेकिन उस वक्त जब भगवान बुद्ध उनको उंगली माल को ये बातें बता रहे थे तो उसने सुना और सुन के उसके दिल को चोट लगा कि हाँ, मैं कहीं पे गलत कर रहा हूँ। और ये करके उन्हों उसने क्या किया, जो जो उंगलियाँ काट के जो वो माला पहनता था, वो उंगली माल, ये जो उंगली माल है वो बुद्ध के चरणों पे रख दिया और बुद्ध तो जाने लग गए, लेकिन ये गिड़गिड़ा के रोने लग गया। बुद्ध पलटे नहीं, वो च, निकल गए। लेकिन यहाँ तो कहते हैं कि चेंज हो गया था, ये अभी जो उसकी मन स्थिति थी वो बिल्कुल बदल चुकी थी, उसके जो विचार थे वो बदल चुके थे, विचार पूर्णतः बदल चुके थे। एक जो डाकू वो आज के मतलब एक जो प्रण लिया था कि मैं हज़ार लोगों को मारूँगा, वो अचानक से जो 999 लोगों को मार चुका है, वो उसका अचानक से उसका कहते हैं ना कि जो पापी मन था वो परिवर्तित हो गया और वो बुद्धम शरणम गच्छामि करते हुए बुद्ध के पीछे पीछे चले गए। बुद्ध तो आगे जा रहे थे, वो पीछे नहीं देख रहे थे, उनको पता था कि ये आएगा, ये ज़रूर आएगा। और वो आया और आया जब साथ में जब बुद्ध के आश्रम वो गया तो जैसे बुद्ध ने बोला उनको, महात्मा बुद्ध ने बोला कि अब तो तुम तुम्हारा बिल्कुल अब मन चेंज हो गया, विचार चेंज हो गया है, तो अब भिक्षा लेकर आओ। तो जब वो भिक्षा मांगने के लिए गया उंगलीमाल, तो वो उसी जगह पे गया, उसी गाँव में जहाँ पे वो लोगों को ये मार के उसकी उंगलियों को गले में पहना हुआ था। तो वहाँ के लोगों ने, भिक्षा तो बाद की बात है, इतना मारा इतना मारा कि लहूलुहान कर दिया। तो वो रोता हुआ मतलब आया, जख्मी होता हुआ वो आया। तो भगवान बुद्ध ने बोला कि उन बड़े प्यार से हाथ रखा और सहलाया। उन्होंने बोला क्या पीड़ा हो रही है? तो अंगुलीमाल ने बोला कि हाँ पीड़ा हो रही है। तो उन्होंने बोला कि नहीं, पीड़ा तो शरीर को हो रही है, वो जो मन, वो जो विचार तुमने चेंज किया है वो तो तुम्हारे साथ था। तो पीड़ा वहाँ कहाँ, पीड़ा तो शरीर को हो रही है, मन तो तुम्हारा बिल्कुल चेंज हो गया, परिवर्तित हो गया और मन से तुम अब एक अच्छे इंसान बन गए हो। तो कहने का मतलब ये है कि एक डाकू जो 999 लोगों को मार मारा है और एक जो कातिल, उसका जब मन का परिवर्तन हो सकता है एक विचार से, वो विचार जो महात्मा बुद्ध ने उसको दिया, और अगर दिया तो वो विचार को वो एडॉप्ट करने के लिए काबिल था। तो एक विचार जब उसके मन को बदल सकता है, तो इतने निगेटिव सोचने वाले, इतने निगेटिविटी फैलाने वाले लोग जो कि कभी किसी को मतलब पॉजिटिव दिशा नहीं दिखाते हैं, कुछ भी ऐसा नहीं, अगर वो अपने मन के अंदर जब कुछ वो ऐसा देखते हैं, दुनिया में किसी को जाते हुए, अगर किसी की अंतिम यात्रा को भी देखते हैं, उस टाइम में भी अगर वो एक थॉट्स क्रिएट करे, अगर वो एक विचार क्रिएट करे कि नहीं, ज़िंदगी में अगर आए हैं तो अच्छे से जीना है, अच्छे से कुछ करके जाना है, एक अपना नाम करना है, तो फिर क्या ही बात हो। तो ये तो एक बहुत बड़ी बात हुई, वो आपके जीवन से हुई कि अगर आप अपने जीवन को कैसा बनाना चाहते हो तो ये थॉट्स आप अपने अंदर क्रिएट कर सकते हो। दूसरी बात कि अगर आप वो काम जो नहीं कर पा रहे हो, जब आपको सालों साल से नहीं हो रहा है, तो अगर मान लो यहाँ पे समझने की बात यही होती है कि अगर उंगली माल अपनी बातों से चेंज कर सकता है, जब वो एक डाकू से साधु बन सकता है, तो एक गरीब इंसान अपने सोच से, अपने एक मतलब एक विचार से, अपने एक मेहनत से, अपने एक परिश्रम से एक लोएस्ट से लोएस्ट बंदा क्यों नहीं अरबपति बन सकता, क्यों नहीं करोड़पति बन सकता? बन सकता है। है, ये होता है। ये लोगों को सुनने में आएगा कि नहीं, इस तरीके से नहीं होता, लेकिन होता है। आप देखोगे कि जिसका सब कुछ चला जाता है, एक दूसरे हारे हुए इंसान रहेंगे तो वो कहेंगे कि, कि यहाँ तो कुछ नहीं है ज़िंदगी में, अब मरना ही बेहतर है।
लेकिन वहीं जहाँ पे एक विचार क्रिएट करने वाला इंसान होगा, वहाँ पे वो अपने अंदर एक अच्छी विचार क्रिएट करेगा और ये सोचेगा कि नहीं, अगर गिरा फिर उठूँगा, गिरा फिर उठूँगा, गिरा फिर उठूँगा। मैं इसलिए भी कह रही हूँ कि आपके सामने अगर मैं बैठी हूँ तो ज़िंदगी में बहुत फेलियर का मुँह देखा है मैंने, बहुत, कई बार पिक पे जाके ज़ीरो पे आई हूँ, पिक पे जाके ज़ीरो पे आई हूँ। शायद मेरे जगह पे रहता कोई और इंसान तो वो गिव अप कर देता, वो आगे नहीं बढ़ता। बट अपने फीलिंग्स के साथ में, अपने विचारों के साथ में, अपने ही एक युद्ध के साथ, अपने ही एक द्वंद्व के साथ में, अपने ही विचारधाराओं के साथ में मैं उठी, गिरी उठी, गिरी उठी, आज मैं यहाँ। तो मेरे विचार हमेशा यही रहा कि अगर ज़िंदगी है तो मैं ज़िंदगी को ऐसे व्यर्थ क्यों जाने दूँ, ज़िंदगी को एक तरीके से एक मोड़ दे के क्यों ना जियूं। हम पेपर देते हैं, हम तैयारियाँ बहुत अच्छी भली करते हैं, लेकिन हम फिर भी फेल हो जाते हैं, कभी एक नंबर से, कभी दो नंबर से, इस तरीके से हम कभी ना कभी किसी एक आध नंबर से फेल हो जाते हैं, लेकिन हमारी तैयारी एक्चुअल में सही रहती है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ऐसी तो चूक हो जाती है जिसकी वजह से हम एक नंबर से पीछे रह जाते हैं। बस अब आगे जो जो हम फेल हुए ना, उस फेल से हमको अपने अंदर ये विचारधारा क्रिएट करनी है कि वो एक नंबर किस वजह से पीछे रह गया, उस एक नंबर को अब किस तरीके से हमें लाना है और फिर और ज़्यादा अच्छे तरीके से हमें उत्तीर्ण होना है। लाइक लाइफ में कि अगर आप गिरते हो, लग आप बहुत ऊपर में हो, आप गिरते हो, दुनिया बातें बना रही है, कुछ भी कह रही है, कहने दो, सुनो मत। एक गोल देखो, एक लक्ष्य देखो, एक विचार क्रिएट करो अपने अंदर में, वो विचार जो आपको मुकाम पे, आपके मंजिल पे, आपके वो सफ़र में आपको एक जगह लेके जाती है जहाँ पे आपको जाना है। तो अगर आप ये चीज़ें करते हो, दुनिया क्या है, दुनिया का एक तो मैंने पहले ही कहा कि ये कैंसर से भी बड़ा रोग होता है कि दुनिया क्या कहेगी। अगर ये बातें अगर आप अपने मन में बैठा लेते हो तो आप ज़िंदगी में कभी कुछ नहीं कर पाओगे। जिस दिन आपने इस चीज़ों को बाहर निकाल दिया ना कि दुनिया गई, कि जो हमें जो करना है, जिस दिन आप अपने आप में रहने लग गए, जिस दिन आप अपने आप से प्यार करने लगे, जिस दिन आपने अपने आप से समझौता किया, जिस दिन आपने अपने आप को वो करने दिया जो आप करना चाहते हो, ये विचार जिस दिन आपने चेंज कर दिया उस दिन आपकी दुनिया चेंज हो गई, उस दिन आपका पूरा समाज, क्योंकि आपको तो वो करना है जो आप करने वाले हो, दुनिया को देखने दो, सिर्फ दुनिया को दिखाना है कि आप क्या हो।
बाकी की बातें पीछे रह जाती है। तो ये विचार सिर्फ अपने अंदर क्रिएट करना ना, वो आपके जीवन में तूफान लाता है और मुकाम लाता है। तो अपने विचार को बदलिए। किसी भी हालात में, किसी भी स्थिति में आपको डरने की, डगमगाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक कोई फिलोसफी नहीं है, ये कोई एक बात नहीं है। बहुत सी ऐसी घटनाएं हैं, बहुत सी ऐसी बातें, अगर हम अपने भगवान को ही लें तो रामचंद्र जी हैं, सीता जी हैं, कृष्ण भगवान हैं, कर्ण है, कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस तरीके की, हम जिन्हें हम भगवान कहते हैं, जिन्हें हम पूजते हैं, तो उन्होंने अपनी भी ज़िंदगी में इतने उतार चढ़ाव देखे, सब कुछ देखा, लेकिन वो सारी बात, वो वो जो आज जो हम जो आज ये मोटिवेशनल बातें कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें तो वहीं से आई, वहाँ से सीखे तो हैं हम। और वो चीज़ें सीख के जब, क्योंकि हमारा मन इतना स्ट्रांग है, हमारे मन में इतनी आ, मतलब हिम्मत है और इतनी बातें हैं जिसको हम अपने आ, मतलब ये स्ट्रॉन्गेस्ट दिमाग में उसको एक जगह देके कि यही बातें मुझे सुननी है, सिर्फ दिमाग की बात सुननी है हमें, दिल को साथ रहते हुए रखते हुए दिमाग की बात सुननी है और फिर वही करना है। और करना है अपने आप से प्यार, करना है खुद से प्यार, पहुंचाना है खुद को उस मुकाम तक जहां का हमने सपना देखा है, जहां का हमारा लक्ष्य है, जहां का हमारा गोल है। गिरते रहो, संभलते रहो, गिरते रहो, संभलते रहो, मंजिल एक दिन आपके करीब ज़रूर आएगी, ये मैं कह रही हूँ। तो आप सबको पता है, एक Vichar badalo, अपने अंदर विचार बदलने का मतलब कि एक वो थॉट्स क्रिएट करो जो आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। सिर्फ वो विचार अपने अंदर में आप क्रिएट करो, वो विचार जो आपको कहीं गिराती है, आपको कहीं लोगों के समक्ष आ, मतलब आगे नहीं बढ़ने देती, उस विचार को बाहर फेंको, उस विचार को लेकर आओ जो कि आपको और सिर्फ आपको आगे दिखाती है। तो विचार बदलिए और फिर ज़िंदगी में तब्दीली लाइए। आप ज़िंदगी में तूफान आते हुए देखिए, वो तूफान जो आपको मंजिल की ओर लेके जाती है, ना को ना कि आपको गिराती है। तो वो वाला आप विचार क्रिएट करो, तो एक विचार आपके ज़िंदगी को बदल देती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अच्छी बातों के साथ में, हंसते हुए, मुस्कुराते हुए, एक दूसरे का साथ देते हुए, ज़िंदगी को जिंदा दिल से जीते हुए, और एक दूसरे का साथ ज़रूर दीजिए। गर्मी बहुत हो रही है, पानी पिए भी, पिलाइए भी, पक्षियों को, इंसानों को, जानवरों को, सबको पानी की बहुत ज़रूरत है। पानी को सेव भी करिए, पानी को बचाना भी बहुत ज़रूरी है। बेफालतू का, व्यर्थ का पानी को मतलब वेस्ट ना करें। मानवता रखें अपने अंदर में और मानवता के साथ में ये विचार अपने अंदर क्रिएट करते हुए, हर हर महादेव करते हुए, इंतज़ार करते हुए Dr. Neetu Singh की अगले वीडियो का मिलते हैं अगले ही वीडियो में। हर हर महादेव।